Hello friends, my name is Jitendra Kumar Dewangan. In this video I am discussing mitochondria. हम लोग आज पढ़ेंगे mitochondria को, डिस्कस करेंगे कि mitochondria क्या होता है। पिछले क्लास में हम लोग पढ़े थे कि सेमी ऑटोनोमस सेल ऑर्गेनल्स क्या होते हैं। तो सेमी ऑटोनोमस सेल ऑर्गेनल्स वे होते हैं जिसका खुद का डीएनए होता है। तो उसमें से एक है अपना mitochondria. Mitochondria एक सेमी ऑटोनोमस सेल ऑर्गेनल है। तो उस mitochondria को हम लोग क्या बोलते हैं, मतलब ये क्या प्रोड्यूस करता है, एनर्जी प्रोड्यूस करता है। तो इसको power house of the cell बोलते हैं, कोशिका का पावर हाउस बोलते हैं इसे, ठीक है, सेल का पावर हाउस बोलते हैं। तो इसके बारे में हम लोग देखते हैं कि क्या है, एनसीईआरटी में इसके बारे में क्या बोला है, ठीक है। तो इसको देखते हैं। तो mitochondria, mitochondria के बारे में लिखा क्या है, देखो माइटोकॉन्ड्रियन, ये अपना एनसीईआरटी का बुक है, ठीक है। तो mitochondria इसका मतलब क्या होता है, mitochondrion unless specifically stained are not easily visible under the microscope. क्या बोला है, जब तक हम लोग, हमको अगर mitochondria को हमको देखना है, हम अगर तब तक नहीं दिखेगा हमको जब तक उसको हम लोग स्टैंड नहीं करेंगे। स्टैंड मतलब कलर नहीं करेंगे, स्टैंड, स्टैंडिंग मतलब कलर होता है, ठीक है। तो स्टैंड जब तक कलर नहीं करेंगे तब तक हम लोग माइक्रोस्कोप से नहीं देख सकते। तो हम लोग कलर किससे कहते हैं ये याद रखना, यहाँ पर एनसीईआरटी में दिया नहीं है, बस स्टैंडिंग करते हैं बोल बोल दिया है। तो स्टैंडिंग कर, किससे करते हैं, जेनस ग्रीन से करते हैं। किससे, लिख लो, जेनस ग्रीन, ठीक है। किससे करते हैं, जेनस ग्रीन से करते हैं, इसको नोट कर लेना। जेनस ग्रीन से क्या करते हैं, स्टैंडिंग करते हैं, तभी ये हम लोग माइक्रोस्कोप में देख पाएंगे इसको, अगर नहीं तो नहीं देख पाएंगे, ठीक है। The number of mitochondria per cell are variable depending on their physiological activity of the cell. क्या बोला है, mitochondria का जो नंबर है, संख्या है, ठीक है, वो वेरिएबल करता है, मतलब अलग-अलग सेल में mitochondria का क्या नंबर होगा या संख्या है वो क्या होगा, डिफरेंट डिफरेंट होगा, क्योंकि हर सेल का वर्क एक टाइप का नहीं होता। मतलब किसी सेल को एटीपी ज़्यादा चाहिए, मतलब एनर्जी ज़्यादा चाहिए होता है, किसी को कम चाहिए होता है। जैसे हम, जैसे हमारे लिवर सेल को हो गया, उसको अलग ज़्यादा चाहिए होगा। मसल जो मूवमेंट, मूवमेंट करना होता है, चलना दौड़ना भागा होता है, तो उसके मसल्स को ज़्यादा चाहिए होगा एनर्जी, मतलब एटीपी ज़्यादा चाहिए। तो उसके अकॉर्डिंग mitochondria का वेरिएशन मतलब होते रहते हैं, अलग-अलग सेल में अलग-अलग इसका नंबर होते रहते हैं। तो इसका वर्क के अकॉर्डिंग mitochondria का संख्या अलग होता है। तो जैसे मैं बोलूँ फ्लाइट मसल, जो पक्षियों का फ्लाइट मसल, मसल जो पंख होता है उसमें सबसे ज़्यादा हो, क्योंकि उड़ते ही रहते हैं उन लोग, उड़ते ही रहते हैं, तो उसको सबसे ज़्यादा क्या चाहिए, mitochondria चाहिए, क्योंकि एनर्जी वहाँ पर सबसे ज़्यादा होता है, मतलब लगता है, ठीक है। तो यहाँ पर है, अब यहाँ पर क्या क्या और दिया है देखो, in term of shape and size also considerable degree of variability is observed. मतलब इसके शेप और साइज में भी क्या होता है, डिफरेंट होता है। Typically it is a you, क्या देख शेप कैसे दिखा, यहाँ पर शेप को याद रखना, सॉसेज शेप, मतलब इसका मतलब होता है तस्तरी नुमा। क्या होता है, तस्तरी, हिंदी में बोलते हैं इसको तस्तरी बोलते हैं। इसका शेप होता है तस्तरी नुमा होता है, मगर अगर स्ट्रक्चर ऐसे बनाऊँ तो तस्तरी मतलब ये ऐसा, ऐसा होता है ना mitochondria. अगर स्ट्रक्चर देखेंगे मैं आप लोगों को दिखाऊंगा कैसा होता है, तो ये क्या होता है, तस्तरीनुमा शेप होता है या फिर सिलेंड्रिकल होते हैं, ऐसा सिलेंड्रिकल होता है शेप। इसका शेप कैसा होता है याद रखना, शेप को ना पूछा जा सकता है, ठीक है, कई बार तो पूछा भी जा चुका है। तो इसका डायमीटर कितना होता है, देखो 0.2 से 1 माइक्रोमीटर होता है, एवरेज 0.5 होता है। एवरेज कितना होता है, 0.5 माइक्रोमीटर होता है। और लेंथ होता है 1 से 4.1 माइक्रोमीटर होता है, फोर से वन पॉइंट फोर से जीरो वन से फोर पॉइंट वन माइक्रोमीटर होता है, ठीक। ये हुआ। देखो पहले अब यहाँ पर क्या दिया है, क्या दिया है, each mitochondria is a double membrane bound. देख हम, हम लोगों का जो साइटोप्लाज्म में दो ऐसे ऑर्गेनेल्स हैं जो डबल मेम्ब्रेन बाउंड होता है, एक होता है क्लोरोप्लास्ट होता है और एक होता है mitochondria. देखो न्यूक्लियस भी होता है डबल बाउंड, पर वो क्लोरोप्लास्ट मतलब वो अपना जो साइटोप्लाज्म है उसका पार्ट एक नहीं होता, उसका पार्ट ये नहीं होता है, ठीक है। तो साइटोप्लाज्म का पार्ट वो नहीं होता, वो प्रोटोप्लाज्म का पार्ट होता है न्यूक्लियस, ठीक है, न्यूक्लियस प्रोटोप्लाज्म का पार्ट होता है। तो हमारा डबल इसमें क्या होता है, डबल मेम्ब्रेन होता है, ठीक है, दो मेम्ब्रेन होता है structure with the outer membrane and the inner membrane dividing its lumen distinctly into two aqueous compartment. क्या होता है, दो मेम्ब्रेन होता है, ये, ये आउटर मेम्ब्रेन हो गया, फिर इनर मेम्ब्रेन में क्या होता है, फोल्डिंग होता है, ऐसे फोल्डिंग होता है, ऐसे फोल्डिंग होता है, मतलब ऐसे दो कंपार्टमेंट में बढ़ गया, मतलब ये आउटर मेम्ब्रेन हो गया, उसके बाद ये इनर मेम्ब्रेन हो गया। और फिर ये कैसे दो कंपार्टमेंट में बढ़ जाते हैं, कैसे कंपार्टमेंट, ये हो गया, ये बीच वाला जो कंपार्टमेंट है एक कंपार्टमेंट हो गया, अब ये अंदर वाला जो कंपार्टमेंट जो जहाँ पर मैट्रिक्स भरा होता है वो हो गया सेकंड कंपार्टमेंट हो गया। तो ऊपर वाले जो बाहरी कंपार्टमेंट है, जो आउटर कंपार्टमेंट है, बाहर का जो कंपार्टमेंट है उसको क्या बोलते हैं, पेरी माइटोकॉन्ड्रियल स्पेस बोलते हैं। क्या बोलते हैं, पेरी माइटोकॉन्ड्रियल स्पेस बोलते हैं। क्या बोलते हैं, पेरी माइटोकॉन्ड्रियल स्पेस बोलते हैं, ठीक है। तो और इसकी मोटाई कितनी होती है, मतलब इसकी विड्थ देखें तो कितना होती है, sixty to seventy five angstrom, sixty to seventy five angstrom. मैं यहाँ पर नहीं दिया है पर इसको नोट डाउन करना कि किसको क्या बोलते हैं, ठीक है, किसको क्या बोलते हैं हमेशा याद रखना। देखो मैं यहाँ पर डायग्राम दिखाता हूँ, इसके यहाँ पर डायग्राम दिखाऊँ, ये देखो ये यहाँ पर है आउटर मेम्ब्रेन, ये देखो ये पूरा बाहर का है, ये वाला आउटर मेम्ब्रेन है। उसके बाद ये यहाँ पर दिया है, ये देखो ये है इनर मेम्ब्रेन, ये देखो कहाँ पर लिखा है, ये है पूरा इनर मेम्ब्रेन, ठीक है। अब इन इनर मेम्ब्रेन और आउटर मेम्ब्रेन के बीच में दिखा है इंटर मेम्ब्रेन स्पेस, इसी को बोलते हैं पेरी माइटोकॉन्ड्रियल स्पेस बोलते हैं। क्या बोलते हैं, पेरी माइटोकॉन्ड्रियल स्पेस बोलते हैं, ठीक है। क्या बोलते हैं, पेरी माइटोकॉन्ड्रियल स्पेस। और इस किसकी में, में, में जो वहाँ पर विड्थ बताया वो किसका है, ये मेम्ब्रेन की है, मेम्ब्रेन के सिक्सटी टू सेवेंटी फाइव किसकी है, मेम्ब्रेन की मोटाई है वो, ठीक। ये हुआ अपना। और अगर बोला जाए कि इसका इंटर मेम्ब्रेन स्पेस का मतलब विड्थ कितना होगा, इस, मतलब स्पेस का स्पेस कितना होता है, तो होगा अस्सी से हंड्रेड के बीच कितना होगा, मतलब एट्टी टू हंड्रेड एंगस्ट्रॉन्ग होता है। इसको नहीं दिया यहाँ पर, इसको नोट डाउन करना, इग्नोर नहीं करना है, ठीक है। ये हुआ। अब जो इनर साइड में क्या होता है, इनर मेम्ब्रेन होता है, उसमें क्या होता है, फोल्डिंग होता है, उसको क्या बोलते हैं, क्रिस्टी बोलते हैं। और क्रिस्टी के अंदर क्या होता है, एक लिक्विड भरा होता है, उसको क्या बोलते हैं, मैट्रिक्स बोलते हैं, ठीक है। क्या बोलते हैं, मैट्रिक्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको, मैट्रिक्स बोलते हैं। जो क्या होता है वहाँ पर लिक्विड भरा होता है उसको मैट्रिक्स बोलते हैं। अब ये क्रिस्टी के देखो यहाँ पर क्रिस्टी दिया है, क्रिस्टी का रोल क्या है, फंक्शन क्या होता है, ये सरफेस एरिया को इंक्रीज कर देता है। और ये क्रिस्टी और कैसा होता है मैं आप लोग को और अच्छे से बताऊंगा कि यहाँ पर आगे और डिस्कस करेंगे कि क्रिस्टी क्या होता है, ठीक है, उसको डिस्कस, ठीक है। तो इस तरह से ये डायग्राम है। अब इसके बाद आगे और क्या दिया है इसको देखते हैं। अब आगे और क्या बोला है देखो, the outer compartment and the inner compartment, the inner compartment is filled with the dense homogeneous substance called matrix. जो बताया था कंपार्टमेंट कैसे डिवाइड हुआ पता है, कंपार्टमेंट कैसे डिवाइड हुआ, जैसे ये पूरा ये क्या है, आउटर मेम्ब्रेन है, उसके बाद क्या था यहाँ पर इनर मेम्ब्रेन है, ऐसे फोल्डिंग है, इनर मेम्ब्रेन में फोल्डिंग होता है, ठीक है, इनर मेम्ब्रेन में क्या होता है, ऐसे फोल्डिंग होता है। तो ये आउटर मेम्ब्रेन है, इनर मेम्ब्रेन है। अब इस, इस प्रकार से दो कंपार्टमेंट बन जा रहे हैं। दो कंपार्टमेंट मतलब ये पहला कंपार्टमेंट ये है जो आउटर कंपार्टमेंट बोलेंगे इसको, और दूसरा कंपार्टमेंट ये है जहाँ पर मैट्रिक्स भरा होता है, उसको इन, क्या बोलते हैं, इनर कंपार्टमेंट बोलेंगे। जो इनर कंपार्टमेंट किससे फील्ड होता है, मैट्रिक्स से फील्ड होता है। वहाँ पर जो लिक्विड होता है वो, वो होता है मैट्रिक्स से फील्ड होता है, इसी को यहाँ पर बोला गया। और दोनों कंपार्ट जो दोनों मेम्ब्रेन के बीच स्पेस होता है उसको पेरीमाइटोकॉन्ड्रियल स्पेस बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद क्या बोला गया है, the outer membrane form the continuous limiting boundary of the organelles. क्या होता है, ये क्या है, सेल है, मतलब mitochondria का आउटर मेम्ब्रेन है। क्या इसका सबसे मतलब सबसे बाहरी बाउंड्री है, ये आउटर बाउंड्री है, जो क्या करता है मतलब कंटिन्यूअस लिमिटिंग बाउंड्री है, सबसे बाहरी बाउंड्री होता है सेल का, मतलब mitochondria के सेल का, ठीक है। The inner membrane form the number of infolding called cristae. देखो क्रिस्टी कैसे बना, अंदर की ओर क्या हुआ, जो इनर मेम्ब्रेन है वो अंदर की ओर बहुत सारे उभार बनाया, हिंदी में बोले तो उभार बनाया, और उसी को क्या बोल रहे हैं हम लोग, क्रिस्टी बोलते हैं। क्रिस्टी का, का किस तरह बनते हैं, टुवार्ड्स मैट्रिक्स, मैट्रिक्स के अंदर, मैट्रिक्स यह है, मैट्रिक्स की तरफ बनता है, तो इधर मैट्रिक्स होता है तो उस तरफ बनता है, ठीक है। यहाँ पर डायग्राम में और देख लेते हैं, डायग्राम से और समझ आएगा। ये आउटर मेम्ब्रेन है, देखो ये इनर मेम्ब्रेन है, इनर मेम्ब्रेन में जो ग्रीन कलर में दिख रहा है वो क्या है, इनफोल्डिंग हो गया पूरा, ठीक है, ये क्या पूरा है, इनफोल्डिंग हो गया, उसको क्रिस्टी बोलेंगे। और इसके अंदर जो लिक्विड भरा होगा उसको हम लोग बोलेंगे मैट्रिक्स। तो क्रिस्टी वर्ड किसने दिया था ये भी याद रखना, क्रिस्टी वर्ड किसने दिया था, पैलेट ने दिया था, पैलेट ने दिया था। किसने दिया था, पैलेट ने क्रिस्टी वर्ड दिया था, ये याद रखना। ओके, याद हो गया, ठीक है। अब उसके बाद देखते हैं ये क्रिस्टी का एक और फंडा देखते हैं कि क्रिस्टी में क्या होता है, चलो उसको बाद में देखेंगे क्रिस्टी को। और ठीक है, the cristae increase the surface area, the क्या बोल रहा है क्रिस्टी, क्या बोलता है, सरफेस एरिया को इंक्रीज करता है cristae. The two membrane have their own specific enzyme associate with the mitochondrial function. देखो दो मेम्ब्रेन होता है, डबल मेम्ब्रेन बाउंड स्ट्रक्चर होता है। अब दोनों मेम्ब्रेन का अलग अलग फंक्शन होता है, दोनों मेम्ब्रेन पर अलग अलग एंजाइम काम करेंगे उसके फंक्शन के अकॉर्डिंग। जैसे मैं बोलूँ इनर मेम्ब्रेन की ओर क्या है, इनर मेम्ब्रेन में क्या है, फोल्डिंग हुआ, फोल्डिंग के अंदर क्या हुआ, मैट्रिक्स पाया जाए, अंदर मैट्रिक्स पाया जाता है। तो वहाँ पर mitochondria के मतलब जैसे क्रेब्स साइकिल होते हैं, क्रेब्स साइकिल नाम सुने होंगे, तो वहाँ पर क्रेब्स साइकिल के सभी एंजाइम पाए जाते हैं, क्योंकि क्रेब्स साइकिल कहाँ कंप्लीट होता है, mitochondria के मैट्रिक्स में कंप्लीट होता है, ठीक है। तो और उसके बाद होता है इनर मेम्ब्रेन में भी काम करता है, E T S, electron transport system, ये सभी मतलब अलग अलग दोनों मेम्ब्रेन का अलग अलग फंक्शन होता है, ठीक है। तो mitochondria are the site of aerobic respiration. जो व्यक्ति मतलब जो मतलब ज, आ, बोलेंगे जैसे कोई भी एनिमल्स बोलेंगे, प्लांट बोलेंगे, मतलब जो एरोबिक रेस्पिरेशन करता है, जो भी ज, मतलब जंतु बोलेंगे, जानवर जो भी बोलेंगे, प्लांट बोले, जो एरोबिक रेस्पिरेशन करते हैं वो ही क्या उसमें पाया जाएगा, mitochondria पाया जाता है, ठीक है। जो एरोबिक रेस्पिरेशन नहीं करते उसमें mitochondria नहीं पाया जाता है, इसको याद रखना। क्योंकि एरोबिक रेस्पिरेशन जो माइट क्या होता है, जैसे ग्लाई हम लोग पढ़ेंगे प्लांट फिजियोलॉजी में, तब वहाँ पढ़ेंगे glycolysis cycle, Krebs cycle, electron transport system. तो एनारोबिक जो बैक्टीरिया होते हैं, एनारोबिक जितने भी जंतु होते हैं, एनिमल्स होते हैं, उनमें क्या होता है, सिर्फ ग्लाइकोलाइसिस, ग्लाइकोलाइसिस क्या होता है, कॉमन पाथवे होते हैं। फिर बाकी में क्या होता है, जो एरोबिक रेस्पिरेशन करते हैं उसमें से जो प्रोडक्ट बनता है वो कहाँ जाता है, क्रेब्स साइकिल में जाता है। उसके बाद कहाँ जाता है, इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम में जाता है। मतलब जो एरोबिक रेस्पिरेशन करते हैं उसी में ये क्या पाया जाएगा, mitochondria पाया जाएगा। और ये क्या करते हैं, एटीपी को प्रोड्यूस करते हैं, इस कारण इसको power house of the cell बोलते हैं। क्या बोलते हैं, power house of the cell बोलते हैं, ठीक है। क्या बोलते हैं, power house of the cell बोलते हैं। और उसके बाद क्या बोला है नेक्स्ट, और क्या देख दिया देखते हैं। The matrix क्या बोला है, the matrix also possess single circular DNA. देखो यहाँ पर ध्यान देना, सिंगल स्टैंडर्ड नहीं बोला यहाँ पर, सिंगल सर्कुलर डीएनए होता है, सिंगल सर्कुलर डीएनए होता है, ठीक है। क्या होता है, सिंगल सर्कुलर डीएनए होता है, single circular DNA molecule. A few RNA molecule भी होता है, डीएनए है तो आरएनए तो पाया जाएगा क्योंकि प्रोटीन भी बनता है तो, और राइबोसोम भी पाया जाएगा क्योंकि डीएनए से क्या बनता है, आरएनए बनता है, आरएनए से क्या बनता है, फिर प्रोटीन बनता है। तो प्रोटीन बनने के लिए राइबोसोम चाहिए अपने को, तो राइबोसोम से पाया जाता है। और कौन सा राइबोसोम, सेवेंटी एस पाया जाता है, इसको याद रखना, क्या पाया जाता है, सेवेंटी एस राइबोसोम्स पाया जाता है। एंड द कंपाउंड क्या बोला है, the component required for the synthesis of protein, ये जो क्या होता है, प्रोटीन सिंथेसिस के लिए रिक्वायरमेंट होता है। The mitochondria divide by fission, मैं पिछले क्लास में भी बताया था कि mitochondria किससे डिवाइड होता है? एक mitochondria है जैसे वो डिवाइड होगा फिजन, बाइनरी फिजन। जिस प्रकार प्रोकैरियोटिक जो बैक्टीरिया होते हैं वो क्या होते हैं, बाइनरी फिशन के थ्रू क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं, उसी प्रकार mitochondria भी करते हैं। क्योंकि बा-, बाकी अदर जो सेल ऑर्गन है जैसे राइबोसोम बोल दिया, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, गोल्जी बॉडी, ये क्या करते हैं, फिशन के थ्रू क्या करते हैं, बाइनरी फिशन के थ्रू डिवाइड नहीं होते। ये जब एक बार नष्ट हो जाएगा तो क्या करता है, सेल ऑटोमेटिक उसको क्रिएट कर लेता है। पर ये अगर ख़त्म हो जाए तो एक सेल के मरने से पहले दो सेल में डिवाइड हो जाता है, दो mitochondria का फॉर्मेशन कर लेता है, मतलब फिजन के थ्रू डिवाइड करता है। ठीक है, इस तरह से ये अपना एनसीईआरटी में इतना टॉपिक दिया है, पर एनसीईआरटी में इतना टॉपिक दिया है उतना हमारे लिए सफिशिएंट नहीं है, NEET के लिए सफिशिएंट नहीं होता है। तो हम लोग कुछ टॉपिक और यहाँ पर डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो कुछ टॉपिक यहाँ पर क्या और डिस्कस करेंगे देखो, तो mitochondria was first time observe किसने दिया था, देखा किसने पहले देखा था, कॉलिकर ने देखा था। किसने देखा था, कॉलिकर ने देखा था। इसको याद रखना, किसको देखा, किसने देखा था, कॉलिकर ने देखा। और कहाँ पर देखा था, स्ट्रेटेड मसल्स ऑफ इंसेक्ट, जो इंसेक्ट है उसके स्ट्रेटेड रेखित मसल में देखा था। कहाँ के, कॉकरोच के थाई वाला मसल, जो थाई के मसल्स में उन्होंने देखा था। बट उसको उसके बाद क्या बोला, डिस्कवरी पर किसने किया, डिस्कवरी किसने किया, अल्टमान एंड फ्लेमिंग ने किया। ठीक, फ्लेमिंग एंड अल्टमान ने, फ्लेमिंग ने इसको फिला कहा, फ्लेमिंग ने इसको क्या बोला, mitochondria को फिला कहा, और अल्टमान ने इसको बायोप्लास्ट कहा। क्या कहा, बायोप्लास्ट कहा। कोकलियर ने कहा सार्कोसोम बोला। ठीक है, उसका बेंडा ने बताया टर्म दिया mitochondria, इसको याद रखना, किसने दिया, किसने दिया, बेंडा ने दिया, mitochondria टर्म दिया। ठीक है, और उसके बाद और देखते हैं, अब देखो mitochondria है, mitochondria है, ये mitochondria में क्या पाया जाएगा, डीएनए तो पाया जाएगा, इसका खुद का डीएनए होता है, इसी कारण सेमी ऑटोनोमस बोलते हैं। तो इसके डीएनए पाया जाता है, इसको एमटी डीएनए मतलब माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए। इसको एक दो व्यक्ति थे, नास एंड नास, उन, उसमें कितने जीन्स पाए जाते हैं, थर्टी जीन्स होते हैं, इसमें एमटी डीएनए में थर्टी जीन्स होते हैं। ठीक, उसके बाद human mitochondrial DNA sequence relevant क्या दिया है, देखो इसमें कितने बेस पेयर होते हैं, sixteen thousand five six nine base pair होते हैं, इनकोडिंग थर्टी सेवन टोटल जीन्स होते हैं, और इसमें थर्टी सेवन टोटल जीन्स होते हैं। mitochondria को हम लोग और अदर क्या क्या नाम से जानते हैं, क्या क्या नाम से जानते हैं, कॉन्ड्रियोसोम, कॉन्ड्रियोमाइड, फिला वैसे फिला वर्मिक्यूल्स और प्लास्टोकॉन्ड्रिया, ऐसे सब नाम से हम लोग इसको भी जानते हैं। ठीक, मतलब किसी भी नाम से पूछा भी जा सकता है। ठीक है, the mitochondria is bounded by the double membrane, हम लोग जानते हैं, जिसकी मेम्ब्रेन की मोटाई में बताया था सिक्सटी एंगस्ट्रॉन्ग होती है। ठीक है, पेरीमाइटोकॉन्ड्रियल स्पेस होता है जिसका मैं बताया था एट्टी, एट्टी से हंड्रेड के बीच होता है या फिर सिक्सटी से हंड्रेड के बीच होता है एंगस्ट्रॉन्ग में। ठीक है, और एक, एक केमिकल है उसको याद रखना है, ये वेरी इंपॉर्टेंट केमिकल, एक केमिकल होता है। अगर ये केमिकल को हम लोग यूज़ करते हैं तो आउटर मेम्ब्रेन होता है जो mitochondria का, वो क्या हो जाता है, रिमूव्ड हो जाता है, क्या होता है, हट जाता है। तो उस प्रोसेस को हम लोग क्या बोलते हैं, माइटोप्लास्ट बोलते हैं। क्या बोलते हैं, माइटोप्लास्ट बोलते हैं। मतलब जिसमें क्या होता है, जिसमें आउटर मेम्ब्रेन नहीं पाया, जिस mitochondria में आउटर मेम्ब्रेन नहीं पाया जाता उसको बोलते हैं हम लोग माइटोप्लास्ट बोलते हैं। क्या बोलते हैं, माइटोप्लास्ट बोलते हैं। ओके, समझ आया, क्या बोलते हैं, माइटोप्लास्ट बोलते हैं। उसके बाद दिया है, उसके बाद क्या बोला है देखो, the basal fluid mitochondria also known as matrix बोलते हैं उसको। On the matrix facing surface of cristae some racket like particles होते हैं। देखो अब जैसे मैं क्रिस्टी का बस स्ट्रक्चर यहाँ पर बनाता हूँ, क्रिस्टी का स्ट्रक्चर बनाता हूँ, तो देखो ये पूरा इनर मेम्ब्रेन को सीधा बना रहा हूँ, तो इनर मेम्ब्रेन में फोल्डिंग है, ऐसे क्या आ रहा है, ऐसा फोल्डिंग है, है फोल्डिंग, ये आउटर मेम्ब्रेन है अपना, ठीक, ये आउटर मेम्ब्रेन है, ये ना फोल्डिंग है। और इस फोल्डिंग, ये जो फोल्डिंग दिख रहा है, ये फोल्डिंग दिख रहा है, उसमें छोटे-छोटे पार्टिकल पाए जाते हैं, ऐसे छोटे-छोटे पार्टिकल पाए जाते हैं क्रिस्टी में, तो उसको बोलते हैं रैकेट लाइक पार्टिकल बोलते हैं। क्या बोलते हैं उसको, रैकेट लाइक पार्टिकल बोलते हैं। दिस पार्टिकल आल्सो नोन है, इसको ही, इस पार्टिकल को ही क्या बोलते हैं, ऑक्सीसोम बोलते हैं। याद रखना इसको ऑक्सीसोम बोलते हैं। क्या बोलते हैं, ऑक्सीसोम बोलते हैं, या एफ वन पार्टिकल बोलते हैं, या एलिमेंट्री पार्टिकल बोलते हैं, या फर्नांडिस मोरेन पार्टिकल्स बोलते हैं। इसको याद रखना। अभी ऑक्सीसोम क्या होता है, इसका वर्क क्या होता है, मैं आप लोगों को बताता हूँ, ठीक है। इतना समझ आया पहले। आगे इसको क्या बोलते हैं, और अब ये ऐसा मैट्रिक्स इसको ऐसे ही सीधा बना लेता हूँ। ये क्या है अपना, क्या है ये अपना है, क्या है, क्रिस्टी है, ठीक है। अब क्रिस्टी में पाया जा रहा है ऑक्सीसोम पाया जा रहा है, ये सब पाया जा रहे हैं, फिर मतलब रैकेट लाइक स्ट्रक्चर पाए जा रहे हैं, पाए जा रहे हैं, ठीक। अब ये क्या करते हैं, इसमें दो प्रकार के, अब इसको अगर हम लोग देखेंगे तो इसमें दो प्रकार के स्ट्रक्चर पाए जाते हैं, दो प्रकार के स्ट्रक्चर पाए जाएंगे, ऐसे ये होगा, ऐसे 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 ऐसे, ठीक। ये ऐसे दो प्रकार के स्ट्रक्चर इसमें क्या होते हैं, ये रैकेट लाइक पार्टिकल होते हैं, वो क्रिस्टी पर ऐसे धंसे हुए होते हैं, ठीक है। तो ये ऊपर वाला जो पार्ट होता है इसको एफ वन बोलते हैं, इसको बोलते हैं एफ वन और इसको बोलते हैं एफ जीरो पार्ट बोलते हैं। अब जो यहाँ पर ऑक्सीसोम है ना, ऑक्सीसोम समझ रहे हो, ये क्या करता है, ये क्या करता है, क्योंकि जो mitochondria का यूज़ क्या है, एरोबिक रेस्पिरेशन में होता है। एरोबिक रेस्पिरेशन मतलब ऑक्सीजन का रिक्वायरमेंट होता है, तो ऑक्सीजन को मतलब ग्रहण रिसीव कौन करता है, रिसीव कौन करता है, ऑक्सीसोम करता है। इसी कारण इसको ऑक्सीसोम बोलते हैं। क्या बोलते हैं, ऑक्सीसोम किस लिए बोलते हैं, क्योंकि ऑक्सीजन को ये मतलब लेता है, ठीक, ग्रहण करता है, ठीक है। तो इस कारण इसको ऑक्सीसोम बोलते हैं, ये समझ आएगा। और इसमें क्या दो प्रकार के पार्टिकल होते हैं, एफ वन और एफ जीरो पार्टिकल होते हैं। यहीं पर क्या होता है, इसको हम लोग प्लांट फिजियोलॉजी और पढ़ेंगे डिटेल से। यहीं पर क्या होता है, फिर एटीपी का फॉर्मेशन होता है। फिर क्या होता है, एटीपी का फॉर्मेशन होता है। एटीपी का फॉर्मेशन कैसे होता है, एटीपी का फॉर्मेशन कैसे होता है, एटीपी का फॉर्मेशन कैसे होता है पता है?
यहाँ पर एटीपी का फॉर्मेशन इस प्रकार होता है। जो अभी ऑक्सीसोम बताया था, ये जो ये था अपना क्रिस्टी, इसमें पाया जाता है ऑक्सीसोम, इसमें पाया जाता है इसका ये है, इसमें दो स्ट्रक्चर पाया जाता है, अभी दिखाया मैं, ऐसे ये ऐसे दो स्ट्रक्चर, ये एफ वन और ये एफ टू, मतलब ये है, ये वाला ऊपर वाला हेड पोर्शन है, ये अपना नीचे वाला टेल पोर्शन है। तो ये हेड वाला पोर्शन में, ऑक्सीसोम के हेड वाले पोर्शन में क्या होता है, क्या होता है, ऑक्सीडेटिव फास्फोराइलेशन होता है। क्या होता है, ऑक्सी, लिख लो यहाँ पर, ऑक्सीडेटिव फास्फोराइलेशन होता है। फास्फोराइलेशन मतलब क्या होता है, एटीपी का सिंथेसिस होना। अब फास्फोराइलेशन मतलब एडेनोसिन क्या होता है, एडीपी होता है, एडीपी होता है, उसमें इनऑर्गेनिक फॉस्फेट जुड़ता है। फास्फोराइलेशन मतलब फास्फेट का जुड़ना, और क्या बनाते हैं, एटीपी बनाते हैं। तो ऑक्सीसोम में क्या होता है, ऑक्सीडेटिव फास्फोराइलेशन होता है, जिसके कारण एडीपी से क्या बनता है, एटीपी बनता है। तो हमारा मेन प्रोडक्ट क्या बनाना है, एटीपी है, क्योंकि यह mitochondria अपना क्या है, करेंसी ऑफ द सेल है, करेंसी ऑफ द सेल है मतलब power house of the cell है, क्योंकि यहाँ पर हमको क्या चाहिए होता है, क्या चाहिए होता है, एनर्जी चाहिए होता है। तो हमको माइटो हमारा जो एनर्जी है किस फॉर्म में मतलब स्टोर रहता है, एटीपी के फॉर्म में स्टोर रहता है। कैसे, एटीपी के फॉर्म में। तो इस प्रकार से हम ये इधर समझ आया आया ये हो गया। देखो यहाँ पर लिखा हूँ भी, देखो आप लोग देखना ध्यान से। इन ऑक्सीसोम एंजाइम होता है, एटीपीएस एंजाइम प्रेजेंट होता है ऑक्सीसोम में, विच उसको दिया था रैकर ने दिया था, इस कारण इसे रैकेट टाइप पार्टिकल्स भी बोलते हैं। इसी को रैकर ने दिया था, इसे रैकेट लाइक पार्टिकल भी बोलते हैं। Oxysome perform ETS electron transfer system and utilize oxygen. Oxygen को यूटिलाइज कौन करते हैं, ऑक्सीसोम करता है, अन्य प्रोड्यूस करता है एटीपी। तो ऑक्सीडेटिव फास्फोराइलेशन मतलब एटीपी का प्रोडक्शन करना, एडेनोसिन एडीपी से फास्फेट को लेता है और एटीपी को बनाता है। ठीक, एडेनोसिन डाइफॉस्फेट से फास्फेट मतलब जुड़ता है और एटीपी का फॉर्मेशन करता है, यहीं पर ये लिखा है। ठीक है, समझ आ रहा है ना। अब यहाँ पर, यहाँ पर दो मैं अभी बताया हूँ, वहीं यही पर लिखा है ATP is a larger protein and have two component, two component होता है। एटीपी जो ये ऐसा है उसमें दो कंपोनेंट होता है, एक नीचे वाला पोर्शन ये हुआ, ये ऊपर वाला पोर्शन को एफ वन बोलते हैं, ऑन द मैट्रिक्स साइड होता है। मैट्रिक्स जैसे एक क्रिस्टी है, एक क्रिस्टी है तो अंदर की ओर क्या था, इसके अंदर की ओर यहाँ पर था मैट्रिक्स था, ठीक है ना, मैट्रिक्स था ना, वो होता है क्रिस्टी होता है मैट्रिक्स, मतलब एफ वन होता है मैट्रिक्स के साइड होता है और एफ जीरो होता है the inner membrane of the mitochondria, mitochondria के अंदर धसे हुए होते हैं, इस कारण एफ जीरो क्या होता है, mitochondria में के इनर मेम्ब्रेन धसे होते हैं, मतलब in the inner mitochondrial membrane. ठीक है, तो इस प्रकार से ये अपना होता है और एटीपी को सिंथेसाइज करता है। तो हमको याद रखना है एटीपी इज द मतलब mitochondria is the semi autonomous organelles. ठीक है, और यहाँ पर सबसे ज़्यादा कहाँ पर पाया जाता है mitochondria, जहाँ पर एनर्जी की ज़्यादा रिक्वायरमेंट होती है वहाँ पर एटी mitochondria का नंबर सबसे ज़्यादा होता है, ठीक है। तो हमको इस प्रकार से हम लोग समझ गए कि एटीपी मतलब ये इसका मेन फंक्शन क्या है, एटीपी जनरेट करना। तो इसको याद रखना कि एटीपी प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है। इसमें सेवेंटी एस राइबोसोम्स पाए जाते हैं, ठीक है। सिंगल सर्कुलर डीएनए पाया जाता है, इसको याद रखना, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट। और इसमें इसका स्ट्रक्चर तस्तरी नुमा होता है, इसको याद रखना। डबल मेम्ब्रेन बाउंडेड होता है, इनफोल्डिंग होता है इनर मेम्ब्रेन में, दोनों के बीच पेरीमाइटोकॉन्ड्रियल स्पेस होता है, इन सभी को याद रखना है अपने को। इस तरह से अपना ये पूरा का हुआ कंप्लीट हुआ। ओके, अब नेक्स्ट लेक्चर में बात करेंगे हम लोग क्लोरोप्लास्ट के बारे में बात करेंगे। क्या बारे में करेंगे? क्लोरोप्लास्ट में। आशा करता हूँ आप लोगों को समझ आया होगा। अगर आप लोगों को समझ आया हो तो चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, ताकि आपके लिए मैं ऐसे वीडियो लेकर आते रहूँ। Okay, thank you, bye.